Hello everyone, I am Akash Gaur, welcome back to our Indian Medical Lecture 2.0। हम लोग इस वीडियो में देखने वाले हैं Skeleton system Hindi भाषा में समझाऊंगा। शरीर की सारी हड्डियां एक एक काउंटिंग करके आपको एक एक का स्ट्रक्चर, एक एक चीजें डिटेल से मैं बताने वाला हूं। प्लीज वीडियो को स्किप मत करना, हिंदी भाषा में पूरी वीडियो रहने वाली है, ठीक है guys. Axial skeleton, appendicular skeleton, कौन से Skeleton system में कितनी कितनी Bones होती है, सारी चीजें मैं डिटेल से डिस्कस करूंगा। सबसे पहले स्टार्ट करते हैं हम लोग। <clears throat> सबसे पहले हम लोग आते हैं, थोड़ा सा हम लोग इंट्रोडक्शन समझेंगे Skeleton system का क्या होता है, समझिए। प्लीज वीडियो को स्किप मत कीजिएगा। Study of skeleton system, study of skeleton system is called osteology. Simple बात है, हम जो स्टडी करते हैं Skeleton system यानी कि कंकाल तंत्र के अध्ययन को क्या कहा जाता है, ओस्टियोलॉजी के नाम से जाना जाता है। याद रखना, ओस्टियोलॉजी का मतलब ही होता है कि कंकाल तंत्र का अध्ययन करना, ठीक है। Skeleton system is a protection part of the body, ठीक है। प्रोटेक्शन पार्ट मतलब ये क्या मतलब हो रहा है, ये हमारे शरीर की रक्षा करता है, सुरक्षा करता है। कैसे? जैसे लीवर की प्रोटेक्शन करता है, हार्ट हमारा है ऊपर से कवरिंग रहती है, रिब बोन रहती है, रिब बोन रहती है तो वहां पे भी वो कवरिंग करता है, ठीक है। तो ये हमारी प्रोटेक्शन करता है, ठीक है। This skeleton system consist of many shape, समझना बात को, ये जो Skeleton system है consist of many shape, various size of bone which is attached by muscle. इस पॉइंट का मतलब जरा समझो। इस पॉइंट में मैंने बोला हुआ है कि जो हमारा कंकाल तंत्र में कई प्रकार की अलग-अलग आकृति वाली हड्डियां मिलती है, कई अलग-अलग शेप वाली हड्डियां मिलती है और उनसे मिलकर ही कंकाल तंत्र का निर्माण होता है। तो गाइज ये एक बेसिक सी मैंने डिटेल आपको जरा सा इंट्रोडक्शन आपको बताया है कि जो study of skeleton system is called, जो स्टडी होती है कंकाल तंत्र के अध्ययन को ओस्टियोलॉजी के नाम से जाना जाता है। और Skeleton system हमारी बॉडी की प्रोटेक्शन पावर होती है, प्रोटेक्शन पार्ट होता है जो कि हमारे शरीर की सुरक्षा करता है, ठीक है। इसमें कई प्रकार की हड्डियां रहती है जो कि आपस में अटैच रहती है। स्क्रीनशॉट लो, फिर आगे बढ़ता हूँ। सबसे पहली चीज आती है Skeleton system में कुछ इंपॉर्टेंट महत्वपूर्ण पॉइंट समझना है कि इंपॉर्टेंट सिस्टम में क्या होता है। मानव शरीर में कुल छह सौ छप्पन मांसपेशियां यानी कि जो मसल्स की जो क्वांटिटी रहती है ना गाइस, वो छह सौ छप्पन रहती है, ठीक है। ये चीज ध्यान रखना, ये क्वेश्चन बहुत बार एग्जामों में पूछते हैं। छह सौ छप्पन, मैं बेसिक डिटेल बता रहा हूँ, मैं आपको हड्डियां गिन के बताऊंगा, एक एक काउंटिंग करके बताऊंगा, एक एक हड्डियां बताऊंगा, पर पहले उसका बेसिक समझना बहुत ज्यादा जरूरी है, ठीक है। बोन कनेक्ट विथ मसल्स, ठीक है। यदि हमारी एक बोन यदि मसल्स से जुड़ती है तो वो टिश्यू का नाम होता है टेंडन। याद रखना गाइस, हमेशा हड्डियों को मांसपेशियों से जोड़ने का काम कौन करता है, टेंडन करता है, ठीक है। देख सकते हो कि आप लोग यहाँ पर डायग्राम में सिंपली इसको जूम करके बताता हूँ मैं। यहाँ पे जो है ये डायग्राम आप देखो, ठीक है, ये डायग्राम आप देखो टेंडन, ये जो मांसपेशी आप देखो ऊपर से यहाँ से मसल, रेड वाली मसल से स्टार्ट हुई है, वन मिनट गाइस, ठीक है, यहाँ पे रेड वाली मसल स्टार्ट हुई है, तो रेड वाली मसल स्टार्ट होने से पहले वो अटैच हुई है यहाँ से, तो यहाँ पे जो होता है ना ये टेंडन होता है, क्योंकि जो हड्डियों को, ये रही हमारी Bones और ये रही हमारी मांसपेशियां, तो हड्डियों से मांसपेशियों तक को जोड़ने वाले जो होता है उसे हम लोग टेंडन कहते हैं। इस चीज का आप लोग ध्यान रखना अच्छे से, ठीक है। नेक्स्ट चीज आती है Bones. अब जो बोन कनेक्ट विद बोन, अब एक हड्डी दूसरी हड्डी से किसके थ्रू जुड़ती है, वो जुड़ती है लिगामेंट के द्वारा। ये क्वेश्चन भी बहुत बार एग्जामों में आया हुआ है कि एक हड्डी दूसरी हड्डी से लिगामेंट के द्वारा जुड़ी हुई रहती है, लिगामेंट से वो कनेक्टेड रहती है। यहाँ पे आप लोग देख पा रहे होंगे ये लिगामेंट से, इस लिगामेंट से ये जुड़ी हुई है हड्डी। एक हड्डी है यहाँ पे दूसरी हड्डी से आपस में कनेक्टेड है। इसको मैं यदि जूम करके आपको बताऊं, ठीक है, ये देखो, अब मैंने ऊपर आपको क्लियर एक चीज करी थी कि जो ऊपर था ना हमारा, ये था टेंडन और ये है लिगामेंट। लिगामेंट ये जो होता है हमारी बोन से Bones को जोड़ने का काम करता है, और जो टेंडन होता है वो करता है हमारी मांसपेशियों को कनेक्टेड, ठीक है। I hope कि आपको इतनी चीज क्लियर हुई होगी। इसका स्क्रीनशॉट लो, फिर आगे बढ़ता हूँ मैं जल्दी। आगे बढ़ते हैं हम लोग Skeleton system. अब कंकाल तंत्र के सामान्यतः यहाँ पे दो भाग मैंने बताए हुए, एक मेरा है Axial skeleton system, एक मेरा होता है Appendicular skeleton system, ठीक है गाइस। दो Skeleton system है, एक्सियल स्केलेटन और Appendicular skeleton system. जो हमारा Axial skeleton system है ये दो भागों में बटा है, ठीक है, एक्सियल और अपेंड, अक्षीय कंकाल तंत्र और परिशिष्टीय कंकाल तंत्र, ठीक है, इसे क्लियर है। अब देखो हम लोग जो Axial skeleton system होता है, Axial skeleton system में क्या-क्या चीजें आती है वो समझो। Axial skeleton system में सिंपली आपकी जो स्कल आएगी, ठीक है, इसको मैं यदि जूम करूं इधर लेके आते हैं, ठीक है, स्कल, पूरी स्कल जो आपकी खोपड़ी होती है वो Axial skeleton system में आती है। आपकी जो स्पाइनल वर्टिब्रा होती है, स्पाइनल पूरी वर्टिब्रा एक्सियल में आती है। उसके हाथ में जो रिब बोन होती है, रिब जो हमारे चेस्ट में जो रिब बोन होती है, छाती पे जो रिब बोन होती है, सारी काई में आती है, ये हमारी सारी एक्सियल में आती है। बात करूं अपेंडिकुलर की, तो अपेंडिकुलर में क्या आएगा, दोनों हाथ, यहाँ से लेकर दोनों हाथ और दोनों पैर, यानी कि लेग और हैंड। देख सकते हो यहाँ पे आपको मार्किंग करी हुई है कलरफुल, ये जो दिख रहा है आपको कलरफुल दोनों हैंड है यहाँ पे और ये दोनों लेग है। लेग प्लस हैंड दोनों चीजें है ना, लेग प्लस हैंड दोनों कनेक्टेड रहते हैं अपेंडिकुलर में। और एक्सियल में आता है स्कल, वो बीच वाला हिस्सा, ठीक है, वो दोनों हाथ और दोनों पैर आता है आपका अपेंडिकुलर स्केलेटन में। आइए जरा डिटेल से समझते, स्क्रीनशॉट ले इसका।
अब देखो जरा इसमें in axial skeleton system total 80 bone बोला हुआ है क्वेश्चन में कि जो एक्सियल स्केलेटन में कितनी हड्डियां होती है, कुल हड्डियां बताई हुई है 80 हड्डियां, ठीक है। टोटल जो होती है 80 बोन आपको मिलेगी, टोटल 80 हड्डियां पाई जाती है, ठीक है। अक्षीय कंकाल तंत्र में कुल 80 हड्डियां पाई जाती है, ठीक है। इसके अलावा 29 बोन जो होती है वो होती है आपके सर में, खोपड़ी में। एक्सियल स्केलेटन की बात कर रहा हूं मैं आपसे। टोटल मुझे 80 हड्डियां पढ़नी है एक्सियल में, ठीक है। इसमें जो होती है 80 हड्डियों में से 29 हड्डियां होती है मेरे सर की बोन में, मतलब इसका लिए खोपड़ी में। 25 हड्डियां आती है मेरी छाती की चेस्ट रिब बोन में। इसके अलावा जो 26 हड्डियां रहती है वो आती है मेरी स्पाइनल कॉर्ड में। समझ में आ रहा है आपको? जो 26 हड्डियां है, ये 26 हड्डियां काई में आएगी, 26 हड्डियां आती है मेरी स्पाइनल कॉर्ड की, 25 हड्डियां आती है मेरी काई में छाती वाली, और इसके अलावा 29 हड्डियां आती है मेरी खोपड़ी की स्कल की बोन, ठीक है। तो ये चीज आप लोग ध्यान रखना, इनको और डिटेल से हम लोग पढ़ते हैं। पहले स्कल पढ़ेंगे, फिर रिब बोन पढ़ेंगे, फिर हम ये पढ़ेंगे। स्क्रीनशॉट ले लो इसका पहले। आते स्कल के ऊपर। स्कल में गाइस सबसे पहली इंपॉर्टेंट चीज यहाँ पे दी हुई है, समझिएगा। सबसे पहली जो हड्डी आती है स्कल में वो होती है हमारी कौन सी, ऑक्सीपिटल। सबसे पहले ऑक्सीपिटल कितनी होती है गाइस, ऑक्सीपिटल एक होती है। जो अब बैक साइड पे ये हरे कलर की जो हड्डी दिखाई दे रही है ये आपकी ऑक्सीपिटल हड्डी होती है, ठीक है। कौन सी है ऑक्सीपिटल, जूम कर लो, ये रही, ये रही आपकी ऑक्सीपिटल, ठीक है। खोपड़ी में सबसे पहले बैक साइड पे पीछे की तरह पाई हुई है ऑक्सीपिटल हड्डी। ऑक्सीपिटल के बाद <coughs> सॉरी दो आती है आपकी टेम्पोरल, ठीक है। दो आती है यहाँ पे टेम्पोरल, टेम्पोरल दो आती है। टेम्पोरल कितनी होती है गाइस, दो होती है टेम्पोरल, ठीक है। ये वाली एक इधर और एक इधर, ठीक है, दो टेम्पोरल है। टेम्पोरल के बाद पेराइटल, पेराइटल कितनी है, पेराइटल भी यहाँ पे दो है, ये एक इधर की साइड पे एक इधर की साइड पे, दो दो पेराइटल है, ठीक है। फ्रंटल, फ्रंटल कितनी होती है, फ्रंटल एक ही है गाइस, ये बड़ी सी जो हड्डी होती है यहाँ पे ये फ्रंटल एक ही होती है, ठीक है। स्पेनोइड, स्पेनोइड बोन होती है यहाँ पे, ये देख सकते हो, ये स्पेनोइड बोन भी एक होती है। इथमोइड, इथमोइड भी एक होती है। अब देखो ऊपर मैंने लिखा हुआ है ऑक्सीपिटल जो है, एक ऑक्सीपिटल होती है आपके सर में, टेम्पोरल दो होती है, पेराइटल दो होती है, फ्रंटल एक होती है, स्पेनोइड एक होती है, इथमोइड एक होती है। आप इन चीजों को देखकर प्लीज कंफ्यूज मत होइएगा। जब आप इन चीजों को दो तीन बार पढ़ोगे, दो तीन बार समझोगे कौन सी हड्डी कहाँ पर है, आपको इजीली माइंड में फिक्स हो जाएगा, पक्का पक्का प्रॉमिस आपको आएगा समझ में। बट क्या होता है कि Skeleton system थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड पड़ता है, एकदम समझ में नहीं आता, बट आप एक आध बार पढ़ो आपको चीजें समझ में आएगी। उसके अलावा उसके अलावा देखो हमने ये पढ़ा ऑक्सीपिटल कितनी है, एक है, टेम्पोरल एक है, ये मैं खोपड़ी के ऊपरी हिस्से की बात कर रहा हूँ, ठीक है। पेराइटल दो है, फ्रंटल एक है, स्पेनोइड एक है, इथामोइड एक है, ठीक है। अब मैं अगर फेशियल बोन की बात करूं, फेशियल बोन की, तो फेशियल बोन जरा इधर देखिएगा, फेशियल बोन ये रही है। फेशियल बोन में जरा देखिएगा, पहली होती है वोमर, ठीक है, वोमेर होती है, ये वाली जो वोमेर आपको दिख रही होगी यहाँ पे, जस्ट ये होती है वोमेर। वोमेर के अलावा जाइगोमेटिक होती है, ये रही आपकी जाइगोमेटिक, एक इधर साइड होगी, एक इधर साइड होती है, दोनों साइड जाइगोमेटिक होती है, ठीक है। एक इसके अलावा होती है पैलाटिन, ठीक है, पैलाटिन होती है, दो होती है। पैलाटिन कौन सी है, ये रही, जरा देखो ये वाली पैलाटिन, ये जो रेड आप इसको क्लीन करता हूँ मैं, ये रही पैलाटिन, ठीक है, ये पैलाटिन है आपकी। पैलाटिन के अलावा नेजल होती है, नेजल दो होती है, ठीक है, ये रही आपकी नेजल, ये एक इस साइड पे है, ये वाली एक नेजल, एक नेजल ये है। नेजल के अलावा लेक्रिमल होती है, लेक्रिमल कितनी होती है, दो होती है, ठीक है। ये रही लेक्रिमल आपकी, यहाँ पे लेक्रिमल होती है, ठीक है, आइस के यहाँ पे। लेक्रिमल के अलावा कोचा होती है, कोचा कितनी होती है, दो होती है। इसके अलावा मैक्सिला होती है और मैंडिबल होती है। मैंडिबल एक ही होती है गाइज, ये जबड़े की हड्डी जो कि सबसे मजबूत हड्डी भी हम इसे कहते हैं, ठीक है। और इसके अलावा मैंडिबल जो देख सकते हो, मैंडिबल भी यहाँ पे दी हुई है, ठीक है, ये मैक्सिला है, ये मैंडिबल है, ठीक है। जो हमारी जो जबड़े की हड्डी है ना मैंडिबल, ये सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बोन होती है मुंह की, जबड़े की हड्डी सबसे मजबूत हड्डी मानी जाती है, ठीक है, ये चीज़ ध्यान रखना आप लोग, ठीक है। तो गाइज एक बार इसका स्क्रीनशॉट ले लो, फिर इसका रिपीट कर देता हूँ मैं, स्क्रीनशॉट ले लो। आओ जरा आगे देखते हैं। इसमें जो ऑक्सीपिटल मैंने आपको बताई है, फिर से रिपीट करता हूँ मैंने कौन कौन से आपको जो खोपड़ी के अंदर कौन कौन सी हड्डियाँ, ऑक्सीपिटल दो, टेम्पोरल दो, पेराइटल दो, फ्रंटल दो, स्पेनॉइड दो, एथमॉइड एक होती है, ये एक एक है सॉरी है ना, एक एक है, वोमेर एक होती है, जाइगोमेटिक दो हड्डियाँ होती है, ठीक है, पेलाटिन दो होती है, नेजल दो होती है, लेक्रिमल दो होती है, कोचा दो होती है, मैक्सिबल दो होती है, मैंडिबल एक होती है जो कि जबड़े की हड्डी हम जिसे इसको कह रहे हैं, ठीक है। I hope कि आपको इतना समझ में आया होगा। इसका स्क्रीनशॉट स्क्रीनशॉट ले लो, क्योंकि आप लोग एक आध बार पढ़ोगे तो इसके नाम याद हो जाएंगे, ठीक है। स्क्रीनशॉट ले लो आप लोग। आगे बढ़ता हूं मैं। अब देखो कुछ स्कल में ही जो बोन आती है, एक होती है आपकी हायोइड बोन। हायोइड बोन ये होती है ना गले में होती है गाइस, यहाँ नीचे की साइड पे होती है हायोइड बोन। और तीन हड्डी आपके कान के अंदर मिलती है, मेलस, मे, स्टेपस, इंकस और मेलियस, तीन तीन हड्डी होती है। सबसे छोटी हड्डी कान की हड्डी होती है जिसे स्टेपिस कहते हैं। इतने चीज को ध्यान रखना। अब आते हैं रिब बोन के ऊपर। छाती की हड्डियां कितनी होती है गाइस? टोटल जो बोन बताई गई है, रिब बोन जो होती है, जो टोटल होती है चौबीस होती है, बारह के पेयर में होती है। बारह इधर मिलेगी आपको और बारह ही इधर मिलेगी, दोनों तरफ सेम क्वांटिटी, बारह उधर और बारह इधर। रिब बोन होती है, ठीक है। स्टर्नम होता है, स्टर्नम कौन सा होता है गाइस? ये फ्रंट वाला, आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे जो फ्रंट में है ये स्टर्नम है, ठीक है। तो रिब बोन कितनी होती है? चौबीस होती है, बारह बारह के पेयर में, बारह उधर है तो बारह ही इधर है, दोनों दोनों तरफ सेम क्वांटिटी होगी। स्टर्नम कितनी होती है गाइस? स्टर्नम एक होती है फ्रंट में, जो कि इन सबको कनेक्टेड करके रखेगी। इसका भी स्क्रीनशॉट ले लो, फिर आगे बढ़ता हूँ। आगे बढ़ता हूँ। अब देखो स्पाइनल कॉर्ड में आती है। स्पाइनल कॉर्ड में अलग अलग वर्टिब्रेट होती है, ठीक है। सर्वाइकल वर्टिब्रा, सर्वाइकल वर्टिब्रा होती है आपकी सी वन से लेकर सी सेवन तक, यानी कि सात हड्डियां सर्वाइकल वर्टिब्रा होती है। थोरेसिक वर्टिब्रा, थोरेसिक कितनी होती है? टी वन से लेकर टी ट्वेल्व तक, ठीक है। यहाँ पे देखो टी वन से लेकर टी ट्वेल्व तक, ये वाला जो एरिया है थोरेसिक वर्टिब्रा का है, टी वन से टी ट्वेल्व तक, यानी कि बारह हड्डियां ये होती है। उसके बाद लंबर वर्टिब्रा होता है, लंबर वर्टिब्रा एल वन से लेकर एल फाइव तक टोटल पांच होते हैं, जहां से आप सी एस एफ कलेक्ट करते हो वो लंबर वर्टिब्रास बोलते हैं। उसके बाद सेक्रम एक होता है और कॉक्सिकस दो होता है, ठीक है। इसकी भी क्वांटिटी आप लोग को ध्यान रखना है, जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट ले लो ताकि आप लोगों को माइंड में रहेगी ये चीजें भी। आगे बढ़ता हूं, अब आते हैं अपेंडिकुलर। अभी तक हम लोगों ने एक्सियल देखा, अब अपेंडिकुलर देखते हैं। देखो अपेंडिकुलर में हम लोग दो हाथ और दो पैर को काउंट करते हैं। अब इनमें देखो जरा आप लोग, सबसे पहले होती है आपकी शोल्डर बोन। शोल्डर बोन को हम लोग क्या करते हैं, पेक्टोरल ग्रिडल भी कहते हैं। शोल्डर जो कंधे की हड्डियां है ना, इनको पेक्टोरल ग्रिडल भी कहा जाता है। कितनी होती है देखो गाइस, एक हो, दो होती है आपकी क्लेविकल और दो होती है स्कैपुला। कंधे की हड्डियां फील भी कर सकते हो यहाँ पे, ये जो फ्रंट वाली है यहाँ पे आप लोग देखो, ये रही आपकी क्लेविकल। क्लेविकल राइट एक सीधे हाथ में होती है, एक उल्टे हाथ में होती है, दोनों में क्लेविकल एक एक होती है, ठीक है। इसके अलावा स्कैपुला होती है, वो क्लेविकल होती है, ठीक है। स्कैपुला कौन सी, ये वाली हड्डी जो कि पीछे यहाँ पे आपको दिखती है ना, ये वाली हड्डी स्कैपुला है और ये वाली क्लेविकल होती है। कितनी होती है, दो दो, दो इस हाथ में तो दो इस हाथ। क्लियर है गाइस। अब देखो, अब होती है हैंड बोन। हाथों की हड्डियों को देख लो, हाथों में कितनी हड्डी होती है। पहली होती है ह्यूमरस, ये जो यहाँ वाली जो बाजू वाली जो हड्डी है इसको कहते हैं ह्यूमरस। कितनी होती है, दो होती है, एक इस हाथ में एक इस हाथ में, दो ह्यूमरस। रेडियस कितनी होती है, रेडियस दो होती है। यहाँ पे होती है गाइस, आप लोग देख पा रहे होंगे यहाँ पे हाथों में, इसको क्लीन करता हूँ और जूम करता हूँ।
हाथों में दो हड्डियां दिख रही है, एक इधर एक इधर, रेडियस और अल्ना। जो रेडियस, अब इन दोनों का आइडेंटिफिकेशन के लिए एक बहुत अच्छा तरीका है। जो रेडियस होती है हमेशा थंब साइड होती है, अल्ना स्मॉल फिंगर साइड होती है, ठीक है। जिस साइड थंब रहेगा उस साइड रेडियस, जिस साइड, अ, स्मॉल फिंगर उस साइड अल्ना। क्लियर है गाइस? तो ह्यूमरस, रेडियस और अल्ना, ठीक है, दो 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 होती है हाथों में, याद रखना। हाथों की हड्डियां ह्यूमरस, रेडियस और अल्ना। ये ह्यूमरस होती है एक होती है, रेडियस अल्ना एक एक होती है, ठीक है। स्क्रीनशॉट ले लो। आगे बढ़ता हूं मैं। अब हम लोग इन वाली हड्डियों के, हाथों की हड्डियों की बात अगर करें तो इनमें तीन तरह की हड्डियां मिलती है हमें। कौन कौन सी मिलेगी? पहली होती है कार्पल्स, मेटाकार्पल्स और फेलेंजेस। देखो डायग्राम में सबसे पहले जो कार्पल जो होती है ना गाइस, यहाँ पे आपको यदि दिख रही होगी टोटल आठ होती है। ये वाली जो है ना, ये आठ हड्डियां होती है, इनको बोलते हैं हम लोग कार्पल, ठीक है। इनके भी अलग अलग नाम होते हैं, इतना डिटेल में अभी नहीं जाएंगे हम लोग। कार्पल कितनी होती है? आठ होती है, आठ इस हाथ में, आठ इस हाथ में। कार्पल के जस्ट यदि हम लोग ऊपर देखेंगे तो हमें मिलेगी मेटाकार्पल। मेटाकार्पल कितनी होती है? पांच। ये वाली जो हड्डियां है ना, वन टू थ्री फोर और ये फाइव, टोटल पांच हड्डियां। यहाँ की जो हड्डियां है ना, ये पांच होती है, ठीक है। और का मेटाकार्पल्स के जस्ट ऊपर की साइड पे होती है फेलेंजियस, जिसे उंगलियां कहते हैं। हर एक उंगली में तीन हड्डी होती है, केवल अंगूठे में दो हड्डी होती है, चीज ध्यान रखना। तो टोटल कितनी होती है फेलेंजियस? चौदह। तो ये जो क्वांटिटी है, ये चीज ध्यान रखना आप लोग कि जो हमारे हाथों में कार्पल, मेटाकार्पल और फेलेंजियस होती है। स्क्रीनशॉट ले लो इसका। आगे बढ़ता हूं मैं यहाँ से। अब आते हैं हम लोग पेल्विक ग्रिडल के ऊपर। पेल्विक ग्रिडल में एक इंपॉर्टेंट पॉइंट याद रखना, पेल्विक ग्रिडल दो होती है, एक ये रही राइट और ये रही लेफ्ट। अब अच्छा, पेल्विक ग्रिडल महिला और पुरुष में अंतर होता है। महिलाओं की पेल्विक ग्रिडल पुरुषों की तुलना में हल्की गोल रहती है। अब जो नीचे वाली है ना, ये फीमेल की है, ऊपर वाली मेल वाली है। तो ये जो फीमेल की जो पेल्विक ग्रिडल है ना गाइज, ये हल्की सी गोल है, क्योंकि इनमें क्या होता है, फीमेल के अंदर यूट्रस होता है, ठीक है। यूट्रस जो गर्भाशय होता है उसकी वजह से हल्का सा उसका साइज गोल और बड़ा रहता है, जबकि मेल की जो होती है गोल नहीं रहती है, ठीक है। ये इनमें डिफरेंशिएशन है, आप लोग ध्यान रखना। स्क्रीनशॉट ले लो आप इसका। आगे बढ़ता हूं मैं। अब आते हैं हमारी लेग बोन, पैरों की हड्डियां। अब पैरों की हड्डियां में चार इंपॉर्टेंट है आपकी। सबसे और मज-, बड़ी हड्डी हम लोगों ने बोली है फीमर। फीमर जो होती है दो होती है, राइट और लेफ्ट साइड। फीमर के जस्ट नीचे यहाँ पे एक स्ट्रक्चर आपको दिख रहा है, इसको बोलते हैं पेटेला। क्या कहते हैं इसको? पेटेला कहते हैं। पेटेला कितने होते हैं? दो होते हैं, राइट पैर में और लेफ्ट में। पेटेला के अलावा टिबिया और फिबुला होती है। टिबिया कौन सी होती है? टिबिया मोटी होती है, फिबुला पतली होती है। आप इससे आइडेंटिफाई कर सकते हो, ठीक है। टिबिया और फिबुला, ठीक है, दो होती है, इसमें भी दो है, इसमें भी दो है, मतलब टिबिया फिबुला दो होती है, ठीक है। एक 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 दोनों पैरों में, यानी कि दो दो होती है, ठीक है। स्क्रीनशॉट ले लो।
आगे बढ़ता हूं मैं यहां से। अब आते हैं हमारे, सॉरी हैंड बोन नहीं, लेग बोन। यहाँ लेग बोन, लेग बोन में होती है टार्सल, मेटाटार्सल और फेलेंजियस। टार्सल कौन सी? ये वाली, ये मैंने हाथों में आपको अगर बताई थी कार्पल, पर वो वो जो आठ थी पर इसमें सेवन होती है। पैरों में कितनी होती है? सेवन होती है, एक कम रहती है। मेटाकार्पल्स, मेटाटार्सल, सॉरी मेटाटार्सल जो सेम होती है फाइव, जितनी हाथों में होती है उतनी पैरों में होती है। और फेलेंजियस जिसे उंगलियां कहते हैं, जितनी हाथों में होती है उतनी ही पैरों में होती है। नो एनी चेंजेस, ठीक है, इसमें कोई चेंजेस नहीं रहता है, दोनों में सेम होती है चीज, आप लोग ध्यान रखना, ठीक है। I hope क्या गाइज आपको इतनी चीजें समझ में आई होगी। यहाँ तक आपका Skeleton system के एक एक Bones के नाम मैंने क्लियर किए, इसकी डिटेल से वीडियो और भी आएगी, तब तक आप लोग चैनल को देखते रहिए। Thank you for watching. आपका अपना Indian Medical Lecture 2.0।